बच्चों, क्या आपने कभी सोचा है कि अगर हमारी किडनी फंक्शन करना बंद कर दें या लेस फंक्शनल हो जाए तो क्या होगा? हमारी बॉडी में, हमारे ब्लड में नाइट्रोजनस वेस्ट मटेरियल का डिपोजिशन चालू हो जाएगा, जिसकी वजह से हम बहुत बीमार पड़ सकते हैं। इसलिए ब्लड का फिल्ट्रेशन जरूरी है। अगर हमारी किडनी लेस फंक्शनल है या फंक्शन नहीं कर रही है तो Artificial Kidney या हीमोडायलाइसिस से हमारे ब्लड को फिल्टर किया जाता है। हीमोडायलाइसिस एक मशीन है जिसको हम Artificial Kidney भी बोलते हैं, जिसमें हम अपनी एक आर्टरी के थ्रू इस मशीन के अंदर ब्लड डालते हैं और यहाँ पर सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है और इस मशीन के अंदर डायलाइजिंग सॉल्यूशन भरा रहता है। इस डायलाइजिंग सॉल्यूशन में हमारा ब्लड प्यूरिफाई होता है, जिसमें से सारे नाइट्रोजनस वेस्ट मटेरियल निकाल लिए जाते हैं और फिर इस ब्लड प्यूरिफाइड ब्लड को एक वेन के थ्रू हमारी बॉडी में वापस डाल दिया जाता है। ये एक रिपीटेटिव प्रोसेस है, इसको कुछ कुछ ड्यूरेशन पर हमको रिपीट करना पड़ता है अगर हमारी किडनी लेस फंक्शनल है।